हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Scholar Elite में। जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चलता रहे। तो चलिए यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। आज हम दोस्तों यहाँ पर बात करने जा रहे हैं, जैसा कि रेलवे में Group D की वैकेंसी आ चुकी है और लोको पायलट की भी वैकेंसी इसके पहले आई हुई थी लगभग छब्बीस हज़ार। तो यहाँ पर अगर हम बात करें Group D वैकेंसी की, तो जो कि आई है बासठ हज़ार नौ सौ सात, कितना बासठ हज़ार नौ सौ सात यहाँ पर आई हुई है। और उसके लिए सबसे पहले तो कौन-कौन सी बुक आपको लेनी है, कौन-कौन सी बुक से आप तैयारी कर सकते हो जिससे कि आपका जो है exam क्वालिफाई हो जाए, तो यहाँ पर हम उन्हीं Books के बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं important Books के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको एक ये वाली बुक परचेस कर लेनी है, जिसका अगर प्राइस की बात करें तो सिर्फ पच्चीस रुपये है और ये पीडीएफ फॉर्म में आपको मिलेगी, यानी कि डिजिटल फॉर्म में आपको ये मिल जाएगा। किस फॉर्म में मिलेगा? डिजिटल फॉर्म में ये आपको मिल जाएगा। पीडीएफ सीधे आप मोबाइल में, टैबलेट में, अपने लैपटॉप में कहीं भी इसको पढ़ सकते हैं आराम से। और इसका रेट रखा गया है सिर्फ पच्चीस रुपये। तो इसकी जो लिंक है, इसकी जो लिंक है नीचे वीडियो, जब जैसे YouTube में आप वीडियो देख रहे होगे तो वीडियो यहाँ चल रहा होगा और यहाँ पे Subscribe का बटन, और यहीं पे नीचे अगर मोबाइल में देखेंगे तो एक इस टाइप का आइकॉन आएगा, उस पर आप क्लिक करोगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा वीडियो का। और अगर आप पीसी में देख रहे हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन दिखेगा। तो डिस्क्रिप्शन में प्रीवियस ईयर पेपर के सामने एक लिंक दी होगी, उस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो इस, इस बुक को आप परचेस कर पाओगे सिर्फ पच्चीस रुपये में। इसमें क्या है, दो हज़ार तीन से लेके दो हज़ार चौदह तक के सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो Group D में आए हुए हैं उनको यहाँ पर समझाया गया है। तो आपसे गुजारिश ये है कि आप ये पच्चीस रुपये खर्च कर लें, इस बुक को आप खरीद लें। सबसे पहले तो इसको खरीदें, उसके बाद जो और Books हैं जो आपके पास मान लो पहले से होंगी भी, जैसे मैथ्स की, रीजनिंग की, जीके की, उनके बारे में किस किस बुक से पढ़ना है वो मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखते हैं तो मैथ्स की अगर यहाँ पर बात की जाए, क्योंकि मैथ्स भी आनी है आपके सिलेबस में। देखिए सिलेबस में क्या है, मैथ्स है, रीजनिंग है, आपका जनरल साइंस है और जनरल, अ, आपका अवेयरनेस है, जनरल अवेयरनेस भी दिया गया है। तो मैथ्स की बात करें तो मैथ्स के लिए आप ये डॉक्टर आर एस अग्रवाल की बुक ले सकते हैं, अ, जो कि आपके इंग्लिश में भी अवेलेबल है और यहाँ पर यही बुक हिंदी में भी अवेलेबल है। तो ये दोनों बुक है, इनमें से कोई भी बुक आप यहाँ पर खरीद सकते हैं। ठीक है, आप कैसे खरीदोगे इसको, तो इसके लिए मैंने नीचे लिंक दे रखी है, इंग्लिश की भी लिंक मैंने नीचे दे रखी है और, अ, हिंदी की भी लिंक दे रखी है। तो फ्लिपकार्ट से आप इसको खरीद सकते हो। तो ये वाली Books हैं, ये वैसे, अ, मेनली ये वाली बुक जो है सबके पास मिल जाती है, लेकिन जिनके पास नहीं भी है तो आप इनको परचेस कर सकते हो। इंग्लिश में भी आती है और हिंदी में भी आती है, तो जो भी लैंग्वेज में आपको ख़रीदना हो खरीद ले। मैथ्स के लिए बहुत अच्छी बुक है।
अब बात करते हैं रीजनिंग की, जो कि सब लोग बोलते हैं कि रीजनिंग में कौन सी बुक ली जाए, प्रैक्टिस सेट ली जाए। तो रीजनिंग की एक ये वाली बुक है जो कि आपकी अजय चौहान के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है? अजय चौहान के द्वारा लिखी गई है। और ये बुक मैंने बहुत ढूंढा है, लेकिन मुझे बस अभी हिंदी में ही मिल पाई है, इंग्लिश लिंक इसकी नहीं मिली है और मार्केट में पता नहीं इंग्लिश में आती है कि नहीं। बेस्ट बुक है ये, बहुत ही अच्छी बुक है, लगभग 500 से 600 पेज होंगे इसमें और ज़्यादा भी हो सकते हैं। बहुत ही अच्छी बुक है ये। इसमें क्या है कि आपको अलग से प्रैक्टिस सेट नहीं खरीदना पड़ेगा, इसमें इतने सारे प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दिए हुए हैं। हर जैसे ही देखिए चैप्टर जैसे वन है, चैप्टर वन आपका खत्म हुआ, उसमें type wise type one, type two, type three, type four, इस तरीके से करके बहुत सारे प्रैक्टिस सेट दिए हुए हैं। तो ये बहुत ही अच्छी बुक है आपके रीजनिंग के लिए। तो इसको आप परचेस कर लेंगे तो कोई भी अलग से आपको प्रैक्टिस सेट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चाहे वो देखिए RRB group D का exam हो, चाहे वो ALP का exam हो या technician का exam हो, दोनों के लिए ये बुक कारगर साबित होगी, क्योंकि दोनों में ही रीजनिंग आनी है। तो ये लगभग हर exam के लिए ये बुक अच्छी है। तो मैं तो बोलूँ इस बुक को आप परचेस कर लीजिए। लिंक जो है आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, उस पर क्लिक करके आप इसको परचेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम जनरल साइंस की। तो जनरल साइंस जो आने वाला है आपका, तो इंग्लिश में जो विद्यार्थी पढ़ना चाह रहे हैं, देखिए लूसेंट तो है ही, लूसेंट्स की बुक तो लगभग सबके पास रहती ही है, लेकिन जो लोग थोड़ा अलग से साइंस पढ़ना चाह रहे हैं, तो जैसे जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं तो उनको तो मैं बोलूँगा कि फिजिक्स सबसे ज़्यादा रेलवे में आएगी, जनरल साइंस में भी फिजिक्स आपको आएगी यहाँ पर। तो फिजिक्स के लिए ये वाली आप पीडीएफ हमारी खरीद सकते हैं, जो कि Scholar Elite पब्लिकेशन के नाम से आपको मिल जाएगी, यानी कि Scholar Elite के द्वारा ये बनाई गई है पीडीएफ भौतिक विज्ञान की, और इसका जो लिंक है नीचे दिया हुआ है, तो इसको भी आप खरीद सकते हैं। ये पचास रुपये की है और एक सौ पचासी पेज रहेंगे इसमें फिजिक्स के, बहुत ही डिटेल में विस्तार में समझाया गया है। और अगर आप और कोई बुक खरीदना चाहें, जैसे कि जनरल साइंस की है, तो इसमें क्या है, ये दिशा पब्लिकेशन की एक बुक आती है जिसमें कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी दोनों आपको मिल जाएगा, और ये इंग्लिश लैंग्वेज में है, ठीक है। और इसकी लिंक भी नीचे आपको दी हुई है, क्लिक करके फ्लिपकार्ट से इसको खरीद सकते हैं। ये इंग्लिश में ये बेस्ट बुक आपको मानी जाती है, इंग्लिश में बहुत ही अच्छी ये बुक है, तो इसको आप परचेस कर सकते हैं। और हिंदी में पढ़ने के लिए, फिजिक्स पढ़ने के लिए पीडीएफ आप यहाँ से खरीद सकते हैं। तो ये आगे जनरल साइंस की बुक आपकी हो गई। और हिंदी में भी अगर आपको खरीदना है जनरल साइंस की बुक, तो हिंदी में भी लूसेंट वगैरह की मार्केट में आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं सामान्य मतलब जनरल अवेयरनेस या फिर जीके की। तो देखिए जनरल अवेयरनेस यानी कि करंट अफेयर्स के लिए तो आप ऑनलाइन ही वीडियो देख सकते हैं, बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे यूट्यूब पर जिसमें आप करंट पढ़ सकते हो। और लेकिन रेलवे में ऐसा है कि करंट के अलावा वो स्टैटिक स्टैटिक जीके भी यहाँ पर वो देंगे। तो स्टैटिक जीके यहाँ पर देंगे तो उसके लिए सबसे सही बुक है सामान्य ज्ञान, ठीक है, यानी कि लूसेंट की बात की जा रही है। तो इसकी भी जो लिंक मैंने दे रखी है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से फ्लिपकार्ट पर जाकर खरीद सकते हैं। तो इन बुकों को अगर आप परचेस कर लेते हो तो आप आराम से जो है यहाँ पर अच्छे स्कोर कर सकते हो रेलवे में। इसकी इंग्लिश वर्जन भी आती है, उसकी भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगी और आप उसको यहाँ पर खरीद सकते हो। और क्या करना है इसके साथ साथ, इसके साथ क्या करना है कि आपको सभी वीडियोस देखने हैं Scholar Elite के, जो भी चैनल पे वीडियोस अपलोड होंगे और जो पुराने अपलोड हो चुके हैं, जीके से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड, फिजिक्स से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो डले हुए हैं, तो उनको भी आपको देखना है। तो आप जरूर ही रेलवे group D और असिस्टेंट लोको पायलट की जॉब आप आसानी से पा सकते हो। तो चलिए अब आप लोग Subscribe कर लीजिए वीडियोस, नए वीडियोस पाने के लिए, और बेल आइकॉन पे क्लिक कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नोटिफिकेशन आपको आ सके, और हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस पाने के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।